दोस्तों, यदि आप एक zero balance saving account open करना चाहते हैं तो फिर आप लोग घर बैठे au small finance bank में online zero balance saving account open कर सकते हैं। ज़ीरो बैलेंस मतलब यदि आप अपने अकाउंट में कोई भी बैलेंस मेंटेन नहीं करते हैं, कोई भी बैलेंस नहीं रखते हैं, तो बैंक की तरफ से आप पर कोई भी चार्ज नहीं लगाया जाता है। सबसे अच्छी बात है कि अकाउंट ओपन करने के बाद केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आपको बैंक के ब्रांच में जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप लोग घर बैठे वीडियो केवाईसी के माध्यम से अपने अकाउंट का केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। तो हम किस तरीका से au small finance bank में घर बैठे online zero balance saving account open करेंगे, चलिए आपको कंप्लीट प्रोसेस बताते हैं। दोस्तों, यहाँ पर au small finance bank में zero balance saving account open करने से पहले इसकी डिटेल हम जान लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पर देखिए, अकाउंट ओपन करने पर आपको सेवन परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है। जो भी आप अपने अकाउंट में बैलेंस रखते हैं उस पर जो भी इंटरेस्ट मिलेगा वो आपके हर एक महीने आपके अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए आपको डेबिट कार्ड मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर देखिए लिखा है नो मिनिमम बैलेंस, तो यहाँ पर आपको अपने अकाउंट में कोई भी बैलेंस मेंटेन करने की जरूरत नहीं है। अकाउंट ओपन करने के बाद आप au small finance bank के मोबाइल बैंकिंग, इसके अलावा नेट बैंकिंग के माध्यम से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, जैसे कि I M P S, N E F T या फिर आर टी जी एस के माध्यम से फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं, मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए लिखा है free of charge fund transfer, तो आप यहाँ पर au small finance bank के मोबाइल बैंकिंग या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से I M P S, R T G S या फिर एन ई एफ टी के माध्यम से फंड ट्रांसफ़र करते हैं तो यहाँ पर आपको कोई भी चार्ज पे करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, यहाँ पर अकाउंट ओपन करने के लिए आपके पास आधार कार्ड साथ ही पैन कार्ड होना जरूरी है। चलिए अब हम यहाँ पर देख लेते हैं कि हम किस तरीका से अकाउंट ओपन करेंगे। दोस्तों, मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप लोग क्लिक करेंगे तो इस पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए लिखा है mobile number linked with Aadhaar, तो जो भी मोबाइल नंबर आपके आधार नंबर के साथ लिंक है वह मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करना है। चलिए हम यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर फिलअप करने के बाद वेरीफाई मोबाइल पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया होगा तो आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। यदि ओटीपी आपके मोबाइल पर नहीं आता है तो यहाँ पर देखिए टाइम चल रहा है, इस टाइम के बाद आप दोबारा से ओटीपी ले सकते हैं। यहाँ पर रीसेंड ओटीपी पर क्लिक करके चलिए इसके बाद हम वेरीफाई पर क्लिक कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे, अब आगे का प्रोसेस होगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है इंटर पेन, तो यहाँ पर आपको अपना पैन नंबर फिलअप करना है। चलिए फिलअप कर लेते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर पैन नंबर फिलअप करेंगे, यहाँ पर देखिए ग्रीन टिक लग जाएगा। इसके अलावा जिसके नाम से भी यह पैन कार्ड नंबर होगा, यहाँ पर देखिए उसका नाम नीचे में शो करेगा। चलिए इसके बाद आपको इस बॉक्स में टिक कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक करेंगे।
अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आधार नंबर फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर अपना आधार नंबर फिलअप कर लीजिए। आप यहाँ पर आधार का वर्चुअल आईडी भी फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर वर्चुअल आईडी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आधार का वर्चुअल आईडी फिलअप कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर आधार नंबर ही फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर आधार नंबर फिलअप करने के बाद आप इस बॉक्स में टिक करेंगे और गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों जो आपके आधार नंबर के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, तो आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। चलिए मेरे पास ओटीपी आ चुका है, हम यहाँ पर ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर ओटीपी हमने फिलअप कर दिया है। यदि ओटीपी नहीं आता है तो यहाँ पर देखिए टाइम चल रहा है, इस टाइम के बाद आप लोग यहाँ पर दोबारा से ओटीपी ले सकते हैं। चलिए इसके बाद हम कंफर्म पे क्लिक कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपको डॉक्यूमेंट रेडी रखना है। यदि आप वीडियो केवाईसी के माध्यम से अभी केवाईसी कंप्लीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके पास ओरिजिनल पैन कार्ड होना जरूरी है। साथ ही आप अपने पास ब्लैंक पेज यानी कि सादा कागज़ अपने पास रखेंगे, क्योंकि वीडियो केवाईसी के दौरान आपको सिग्नेचर करके दिखाना होता है। चलिए इसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है, click here to complete the application by yourself. अब यहाँ पर देखिए डिटेल आ चुका है, जैसे कि यहाँ पर जो भी आपके आधार कार्ड में डिटेल है यहाँ पर वह डिटेल शो करेगा, जैसे कि आपका नाम, यहाँ पर देखिए date of birth automatic fill up हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर है मैरिटल स्टेटस, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए आप सिंगल हैं या फिर मैरिड हैं। चलिए हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने सेलेक्ट किया है मैरिड, तो जैसे ही हमने यहाँ पर मैरिड सेलेक्ट किया, यहाँ पर फिलअप करने के लिए आ गया है स्पाउस नेम। स्पाउस नेम मतलब पति या फिर पत्नी का नाम फिलअप करना है। चूँकि हम जिसका अकाउंट ओपन कर रहे हैं वह लेडीज है, तो यहाँ पर पति का नाम फिलअप करेंगे। यदि आप मेल हैं तो यहाँ पर आप अपने पत्नी का नाम फिलअप करेंगे। यदि आप यहाँ पर सिंगल सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर स्पाउस नेम फिलअप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए हम फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है ईमेल आईडी, तो यहाँ पर यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर, यदि आपके पास दूसरा मोबाइल नंबर भी है तो आप यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं, नहीं तो इसको छोड़ दीजिए। इसके बाद यहाँ पर है फादर नेम, तो यहाँ पर आप अपने फादर का नाम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है मदर्स नेम, तो यहाँ पे आप अपने माँ का नाम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है परमानेंट एड्रेस, तो जो भी आपके आधार कार्ड में एड्रेस है यहाँ पर देखिए वह ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा, आपको एड्रेस फिलअप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है स्टेट, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है सिटी, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सिटी सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है सेलेक्ट योर कम्युनिकेशन एड्रेस। तो यहाँ पर देखिए जो भी आपका आधार कार्ड में एड्रेस है, यदि उसी एड्रेस को आप कम्युनिकेशन एड्रेस रखना चाहते हैं, यानी कि उसी एड्रेस पर आप बैंक की तरफ से आप एटीएम कार्ड चेकबुक लेना चाहते हैं, तो फिर आपको यहाँ पर इस बॉक्स में टिक लगा हुआ रहने देंगे। लेकिन दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि दूसरा किसी एड्रेस पर एटीएम कार्ड चेकबुक लेने के लिए, तो फिर आपको यहाँ पर अदर एड्रेस को सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको एड्रेस फिलअप कर लेना है, जो एड्रेस पर आप बैंक की तरफ से एटीएम कार्ड चेकबुक लेना चाहते हैं। चलिए हम यहाँ पर एड्रेस फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर पिन कोड और स्टेट और सिटी फिलअप कर लेंगे। चलिए हम फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है ऐड ए नॉमिनी। यदि आप नॉमिनी में नाम किसी का ऐड करना चाहते हैं, नॉमिनी में नाम रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर यस को सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपको नॉमिनी का डिटेल फिलअप करना होगा, जैसे कि यहाँ पर नॉमिनी का नाम, यहाँ पर नॉमिनी का रिलेशनशिप, जिसका भी आप नॉमिनी में नाम ऐड कर रहे हैं उसका आपके साथ क्या रिलेशन है। तो यहाँ पर जैसे कि आप फादर को नॉमिनी में नाम ऐड करना चाहते हैं तो फादर सेलेक्ट करेंगे। आप इस कैलेंडर के आइकॉन पर क्लिक करके नॉमिनी का जो भी डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। यदि आप यहाँ पर नॉमिनी में सिस्टर का नाम ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर सिस्टर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर सिस्टर का नाम फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर नॉमिनी का डिटेल फिलअप करने के बाद यदि आपका एड्रेस और नॉमिनी का एड्रेस दोनों सेम है तो फिर आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। यदि नॉमिनी का एड्रेस और आपका एड्रेस दोनों अलग-अलग है तो फिर आप यहाँ पर नॉमिनी का एड्रेस फिलअप करना होगा। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि यहाँ पर है कम्युनिकेशन एड्रेस, तो जो भी आपने यहाँ पर कम्युनिकेशन एड्रेस फिलअप किया है आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक एड्रेस फिलअप हो जाएगा। यदि दूसरा एड्रेस है तो आप यहाँ पर अदर एड्रेस को सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर जो नॉमिनी का जो भी एड्रेस है फिलअप कर लेंगे। आप नॉमिनी का नाम बाद में भी ऐड कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर नो सेलेक्ट कर लेते हैं। हम नॉमिनी का नाम बाद में ऐड कर लेंगे। इसके बाद आपको इस बॉक्स में टिक करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आ गया है ऑक्यूपेशन टाइप, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए आप क्या काम करते हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, जैसे कि salary, private, self employed, student, unemployed, house wife, retire pensioner, salary government. तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे अपने हिसाब से। यदि आप स्टूडेंट हैं तो आप यहाँ से स्टूडेंट को सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है एनुअल इनकम, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए आप साल भर में कितना कमा लेते हैं, साल भर में आपका इनकम क्या है। आप यहाँ पर किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं इसको जीरो से लेकर के 2.5 लाख तक। इसके बाद आपको यहाँ पर नो सेलेक्ट रहने देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सेलेक्ट किया हुआ है A U digital saving account और यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है zero balance अकाउंट, यानी कि आपको इसमें बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप अपने अकाउंट में कोई भी बैलेंस नहीं रखते हैं, zero balance रखते हैं, तो फिर आपसे बैंक कोई भी चार्ज नहीं लेगी। अब यहाँ पर देख सकते हैं बेनिफिट के बारे में बताया गया है। सबसे पहला तो यहाँ पर आपको seven percent per annum with monthly interest pay out, यानी कि आपको यहाँ पर सात परसेंट की दर से ब्याज मिलेगा और आपको हर एक महीने आपके अकाउंट में ब्याज क्रेडिट कर दिया जाएगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर रुपए प्लेटिनियम डेबिट कार्ड मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर देखिए लिखा है एवरेज मंथली बैलेंस रिक्वायरमेंट, तो यहाँ पर देखिए जीरो लिखा है, यानी कि एक zero balance अकाउंट है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए आपको डेबिट कार्ड मिलेगा, देख सकते हैं रुपए का डेबिट कार्ड यहाँ पर दिया जाएगा, रुपए प्लेटिनियम डेबिट कार्ड मिलेगा इस तरह का। यदि आपको डेबिट कार्ड नहीं चाहिए तो फिर आप इसको यहाँ से नहीं ले सकते हैं, लेकिन हम आपको सलाह देंगे कि आपको डेबिट कार्ड लेना चाहिए। इसके अलावा आपको यहाँ पर चेकबुक मिलेगा। यदि आप चेकबुक नहीं लेना चाहते हैं तो फिर आप इसको यहाँ से बंद कर सकते हैं। चलिए हमें चेकबुक चाहिए। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है फाइंड अस नियर यू, तो यहाँ पर देखिए स्टेट सेलेक्ट किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर देखिए सिटी है, तो आप सिटी पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए आपको कौन से ब्रांच में अकाउंट ओपन करना है। चलिए हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर है सेलेक्ट ब्रांच, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट ब्रांच पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए ब्रांच। अब यहाँ पर देखिए ब्रांच का नाम आ चुका है, तो आपका इसी ब्रांच में अकाउंट ओपन होगा। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए आ गया enter amount to fund account, तो यदि आप अभी अकाउंट में फंड ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर अकाउंट में फंड ऐड कर सकते हैं, नहीं तो बाद में भी ऐड कर सकते हैं। चलिए हम बाद में ऐड कर लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए डिटेल आ चुका है, तो आप यहाँ पर चेक कर लीजिए कि जो भी आपने डिटेल फिलअप किया है वह सब कुछ सही है। यदि आपको लगता है कि इसमें डिटेल गलत है तो आप यहाँ पर एडिट पर क्लिक करके आप यहाँ पर एडिट के आइकॉन पर क्लिक करके इसको एडिट कर सकते हैं। चलिए इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर देखिए यदि आप डीबीटी यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र का पैसा, जैसे कि गैस सब्सिडी या फिर और जितने भी भारत सरकार के द्वारा चलाए जाने वाले योजना का पैसा आप A U small finance bank account में लेना चाहते हैं तो फिर आपको इस बॉक्स में टिक करना है और यहाँ पर आपको इस बॉक्स में टिक कर लेना है। इसके बाद आपको इस बॉक्स में टिक करके प्रोसीड पर क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि आपका सब्सिडी का पैसा जो दूसरे बैंक अकाउंट में आ रहा है उसी अकाउंट में आए, उसमें कोई भी चेंजेज नहीं हो, वह A U small finance bank में नहीं आए, तो फिर आपको इस बॉक्स में टिक करना है। इसके बाद आपको इस बॉक्स में टिक कर लेना है और प्रोसीड पर क्लिक करना है। यदि आपका यहाँ पर सारा डिटेल सही है तो आप यहाँ से कन्फर्म पे क्लिक करेंगे।
अब यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए वीडियो केवाईसी करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर click here to complete your KYC पर क्लिक करके आप अपने अकाउंट का वीडियो केवाईसी के माध्यम से घर बैठे केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि बाद में केवाईसी करने के लिए, तो फिर आप यहाँ पर click here to schedule a video पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको डेट सेलेक्ट कर लेना है और टाइम सेलेक्ट कर लेना है, कौन से डेट और टाइम में आपको वीडियो केवाईसी कंप्लीट करना है। चलिए हम यहाँ पर कैलेंडर के आइकॉन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। हमने यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है सेलेक्ट टाइम स्लॉट, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से टाइम सेलेक्ट कर लीजिए, आपको कौन से टाइम में वीडियो केवाईसी कंप्लीट करना है। चलिए हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं 1 पीएम से 2 पीएम। इसके बाद कंफर्म पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आ गया थैंक यू, आपने जो यहाँ पर वीडियो केवाईसी का डेट और टाइम सेलेक्ट किया है उस डेट और टाइम पर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यानी कि जो मोबाइल नंबर से आपने बैंक अकाउंट ओपन किया है उस मोबाइल नंबर पर A U small finance bank की तरफ से एक लिंक सेंड किया गया होगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप लोग जो डेट और टाइम आपने सेलेक्ट किया है उस डेट और टाइम में वीडियो केवाईसी के माध्यम से केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। चलिए ओके पर क्लिक कर लेते हैं। दोस्तों जैसे ही आप वीडियो केवाईसी के लिए टाइम और डेट शेड्यूल करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यानी कि जो मोबाइल नंबर बैंक अकाउंट के साथ लिंक है उस मोबाइल नंबर पर इस तरह से मैसेज आएगा। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है appointment set, a video call has been schedule. तो यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए आपको एक और मैसेज आएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर, जिसमें कि यहाँ पर देखिए वीडियो केवाईसी का लिंक दिया हुआ है। आप इस लिंक पर क्लिक करके अकाउंट का वीडियो केवाईसी के माध्यम से केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। तो किस तरीका से हम वीडियो केवाईसी करते हैं, मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप लोग क्लिक करके वह वीडियो जरूर देख लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपने जो डेट और टाइम सेलेक्ट किया है वीडियो केवाईसी के लिए, यदि आप अपने अकाउंट का केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यानी कि जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक है उस पर A U small finance bank की तरफ से कस्टमर आईडी, इसके अलावा अकाउंट नंबर सेंड कर दिया जाता है। साथ ही आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर भी बैंक की तरफ से कस्टमर आईडी और अकाउंट नंबर सेंड कर दिया जाता है। इसके अलावा आपने जो भी कम्युनिकेशन एड्रेस दिया है उस एड्रेस पर A U small finance bank की तरफ से एटीएम कार्ड साथ ही चेकबुक सेंड कर दिया जाता है। दोस्तों A U small finance bank का वीडियो केवाईसी किस तरीका से किया जाता है, मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप लोग क्लिक करके जरूर देख लीजिए। उम्मीद है कि आपको मैंने डिटेल में बता दिया है। आपके मन में कोई सवाल लगता है तो comment करना मत भूलिएगा। फिर मिलता अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।